तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने वेबसाइट के साइट मैप कैसे क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो सिंपली साइट मैप क्रिएट करने के लिए हम अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। तो सिंपली हम ओपन करके रखे हैं, ये हमारा वेबसाइट का डैशबोर्ड है। तो सिंपली हम इस वेबसाइट का साइट मैप क्रिएट करके बताएंगे। ऑलरेडी मेरा क्रिएट है, लेकिन आपको फिर भी बताएंगे किस टाइप किस तरह क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो सिंपली क्रिएट करने के लिए हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा इस पोस्ट का, ठीक है। इस आर्टिकल का आपको लिंक मिल जाएगा, तो उस पर क्लिक कीजिएगा तो आप डायरेक्ट यहाँ पे चले आइएगा, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आने के बाद में आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखिए लिखा है लिंक Sitemap Generate, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में कुछ इस टाइप का आपका इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका वेबसाइट का जो भी यूआरएल है उसको पेस्ट करना है। जैसे कि मान के चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं अपना वेबसाइट का, जैसे कि techdy.in, ठीक है, मेरा ये आ गया। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से आपका आपके वेबसाइट का यूआरएल को कॉपी कर लेना है। यहाँ से कॉपी करके और यहाँ पे आना है और यहाँ पे इसको डिलीट कर देना है और यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है इस टाइप को, इस तरह, ठीक है। आप देख लीजिए किस टाइप का पेस्ट हुआ है। इस तरह आप अपने वेबसाइट का यूआरएल को पेस्ट कर दीजिएगा और इसके बाद में यहाँ लिखा है जनरेट साइट मैप, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद में सिंपली देखिए आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसको यहाँ से सेलेक्ट करना है, यहाँ से, और आपको यहाँ लास्ट में यहाँ तक ले सेलेक्ट कर लेना है और इसको कॉपी करके कॉपी कर लेना है। और चाहे तो आप अपने नोटपैड में रख सकते हैं। यहाँ से मैं नोटपैड में इसको रख देता हूँ, यहाँ से देखिए, और चाहे तो आप कॉपी करके डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद में सिंपली अपने ब्लॉगर के सेटिंग में चलिए आइए। ब्लॉगर के सेटिंग में आने के बाद में सिंपली आप क्या कीजिए, नीचे स्क्रॉल करिए। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ देखिए custom robot T X T T X C, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ले आके इसको आप में कुछ भी नहीं होगा। जैसे आप में इस टाइप का होगा, खाली होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आना है और यहाँ पे आकर पेस्ट कर देना है सिंपली आपको। यहाँ पे पेस्ट कर दिए, पेस्ट करके और सेव पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। सेव पे क्लिक करने के बाद में उसके बाद में सेव पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद में आपका सेव हो जाएगा। मेरा जिस तरह यहाँ पे सेव है देखिए इस तरह इस टाइप का आपको सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद में क्या कीजिएगा, यहाँ से आपको एच टी पी एस लिखा है, यहाँ से इतना आपको कॉपी कर लेना है पूरा को, ठीक है। कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आप आपको मतलब आपका जो भी सर्च गूगल सर्च कंसोल को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से न्यू टैब ओपन करता हूँ और गूगल सर्च कंसोल सर्च करता हूँ। तो मैं गूगल सर्च कंसोल के सर्च करता हूँ और यहाँ से इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में आपका डोमेन वेरीफाई होगा। मेरा मल्टीपल वेबसाइट चलता है, ठीक है। तो आपका देखिए जो भी डोमेन है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद में आप साइड यहाँ लिखा है देखिए नीचे साइड मैप, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए आपका कुछ इस टाइप का साइड मैप आएगा, ठीक है। तो वहाँ से हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से ऑलरेडी हमारा डोमेन नेम यहाँ पे देखिए इतना दिखाई दे रहा है, ठीक है। मेरा जो भी मेन डोमेन है वो दिखाई इतना दे रहा है। तो हमको उसके बाद में कहाँ से पेस्ट करना है, हमको यहाँ पे आना है और देखिए यहाँ डॉट इन है, उसके बाद में लिखा है ऑटो, इसको पूरा को सिलेक्ट करना है यहाँ तक ले और कॉपी करके और फिर आना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। देखिए कुछ इस टाइप को पेस्ट कर देना है और पेस्ट करने के बाद में यहाँ लिखा है सबमिट, सबमिट पे जैसे क्लिक करेंगे हमारा साइड में यहाँ पे सबमिट हो जाएगा, ठीक है। देखिए साइड में सबमिट हो जाएगा आपका ऑलरेडी, ठीक है। कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अगर कोई दिक्कत हो, हो, होता है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, उसका सॉल्यूशन मैं ज़रूर लाऊंगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।